जंतर मंतर पर रेसलर से मिले पहुचे सचन पाइलट बोलेने स्पक्ष जांच हो ली चाहिए ब्रजभूशन ने पहलवानों के मेडल को 15 रुपे का बताया भारतीय कुष्टी संग के अध्यक्षिबरज भूशन शरण सिंग की गिरफतारी के लिए दिल्ली के जंतर मंतर पर पहलवानों के धरने का आज 27 वत दिन है खापो द्वार महापंचायत कर सरकार को दी गए अल्टीमेटम के अब सिर्फ दो ही दिन बचे है अभी तक किसी के गिरफतारी नहीं हुई है ऐसे में किस मई के बाद इस धरनेवा आंदुलन को बड़ा रूप दिया जा सकता है धरने पर आज राजिस्थान के पूर विटिप्टी सीम सचिन पाइलेट भी खिलाडियों से मिलने वा उनका समर्थन करने पहुँचे जहां उन्होंने कहा कि मामले की निस्पक्ष जांच होनी चाहिए वही है कि यूटूब को दिये इंट्रूवियों में ब्रजभूशण ने खिलाडियों को लेकर कई तरी की बाते कहीं है ब्रजभूशण ने खिलाडियों के मैडल लोटाए जाने की बात पर कड़ी टिपड़ी की है उन्होंने कहा कि मैडल की कीमत तो 15 रुपे है अगर वापस करना ही है तो करोड रुपे का नगत पुरुसकार करे उन्होंने कहा कि जो पैसा फेडरेशन सरकार जन्ता ने उन्हें दिया है गाउं गाउं में मान सम्मान हुआ है जिसकी कीमत कई करोड रुपे है ये वापस करें जब मैडल वापस माने जाएंगे इस खेल के बदोलत नौकरी मिल गई है मैडल लोटा भी देंगे तो क्या होग सारा पैसा बियाज समित वापस लोटा है